हेलो एवरीवन, आज है ट्वेल्थ अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Suzlon Energy के बारे में। आज भी पाँच परसेंट का अपर सर्किट है और अगर आप देखोगे तो पिछले चार ट्रेडिंग सेशन से लगातार पाँच पाँच परसेंट के अपर सर्किट यहाँ पर लगे हैं। सिक्सटी फाइव रुपीज़ से एट्टी पे गया है ये। बेहतरीन रफ्तार हमें देखने को मिली। इससे पहले भी देखो तो fifty four, fifty four rupees से ऐसा भागा था कि सेवेंटी वन पे गया था, बाद में दो दिन गिरावट आई, लेकिन फिर से एक बड़ी रफ्तार यहाँ पर देखने को मिली। जबकि बाजार पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में उतना भी अच्छा नहीं था, ठीक है, अप्स एंड डाउन्स रहे हैं ये चार ट्रेडिंग सेशन में, लेकिन यहाँ पर पाँच पाँच परसेंट के अपर सर्किट लगे हैं। एक महीने में सैंतालीस परसेंट का ग्रोथ है और एक साल में तीन सौ परसेंट का ग्रोथ है। बात करेंगे वीडियो में इस कंपनी के बारे में कि चल क्या रहा है, मौके है, धोखे है, क्या चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, एक साल में तीन सौ परसेंट का रिटर्न है और ग्राफ इंटरेस्टिंग भी है। जब तेज़ी आई थी बाद में कुछ टाइम बड़े कंसोलिडेशन से गुजरा भी था, पचास रुपये से गिरकर पैंतीस पर भी आया, लेकिन फिर से एक बड़ी रफ्तार में चीज़ें तब्दील होती नजर आई। पाँच साल का अगर आप ग्राफ देखो तो एक हज़ार नौ सौ परसेंट का ग्रोथ है। शानदार तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली। उससे पहले अगर आप देखो तो अप्स एंड डाउन्स आते थे, लेकिन जैसे ही फंडामेंटली चेंज आना शुरू हुआ यहाँ पर कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री हो गई थी और उसके बाद बड़े बड़े ऑर्डर्स इसको मिलते हुए नज़र आए। तो लगातार जो रफ्तार बदली है यहाँ पर ये बहुत अच्छी है, क्योंकि देखो इससे पहले अगर आप देखोगे ना तो कंपनी फंडामेंटली उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थी, कंपनी लगातार लॉस कर रही थी, कंपनी के ऊपर कर्जा बहुत ज़्यादा था। कंपनी ने इससे पहले दो बार अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करा, लेकिन फिर भी कुछ हुआ नहीं। लेकिन जब तीसरी बार इन्होंने अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करा, एक अच्छा मूव ये करा कि इन्होंने पैसा रेज कर लिया। उसके चलते ये हुआ कि कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री हो गई, कई सारे बड़े ऑर्डर्स मिलते नजर आए। और जो पावर सेक्टर में जो ड्रास्टिकली चेंज अभी आ रहा है कि कि कई सारी पावर कंपनीज है वो लगातार अपनी कैपेसिटी को बढ़ा रही है, उनमें से विंड और सोलार में भी फोकस आता नज़र आ रहा है और विंड में भैया इसका नाम ज़रूर आता है वहाँ पर। तो कहीं ना कहीं बेनिफिट इनके लिए ज़रूर था और बड़ी तेज़ी आती नज़र आई। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, मैंने तभी कहा था यहाँ पर जब ये आपको पंद्रह सोलह पे मिल रहा था, मैंने कहा था कि अब लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड करके चलो, बीच में अप्स एंड डाउन्स आते रहेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए चार पाँच साल के लिए इसको होल्ड करो, भूल जाओ। और इवन जब अभी ये पैंसठ पे था तब भी मैंने कहा था कि लॉन्ग टर्म का अगर नज़रिया हो, खरीदारी करी हो तो बने रहो, बेचने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है किसी को भी। लेकिन फ्रेश बाइंग को लेकर जब बात आती है तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि अभी तो देखो पाँच पाँच परसेंट का अपर सर्किट यहाँ पर लग रहा है, किसी को खरीदारी करने के मौके नहीं मिल रहे हैं। लेकिन जब गिरावट आएगी तो ये भी ज़रूर होगा कि लगातार दो तीन दिन गिरेगा भी ये चीज़, ठीक है, तो उसके लिए भी फिर तैयार रहेगा यहाँ पर। हालांकि अगेन मैं कह दूँ कंपनी में फंडामेंटल जो चेंज आया है वो इनके लिए काफ़ी अच्छा है। और जहाँ तक बात करी जाए तो एक महीने में पचास परसेंट की तेज़ी है यहाँ पर और कई सारी अच्छी चीज़ें अभी हाल फिलहाल में जो तेज़ी आई है चार दिनों में जो लगातार भागा है, उसकी वजह यह है कि भैया सेवेंटी सिक्स परसेंट का जो स्टेक खरीदने वाले हैं ये लोग रिनॉम एनर्जी में, उसके चलते ये तेज़ी यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है।
और अगेन जो रिनॉम एनर्जी है उसकी भी अगर आप देखोगे यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटीज़ है, काफ़ी सारे असेट्स कह लो इनके जो देखने को मिल रहे हैं, जो कि इस कंपनी के एक्सपांशन में इनको हेल्प ही करेंगे, कोई नुकसान नहीं पहुंचाने वाले हैं। और ये एक इनके लिए अच्छी भी बात है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सुजलॉन की जहाँ तक बात करिए तो देखो इनकी कैपेसिटीज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा तो है ही, लेकिन इसके अलावा कंपनी 17 देशों में कामकाज करती भी है, जो कि इनको एक और एज यहाँ पर प्रोवाइड करवाते हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो पिछले कुछ क्वार्टर में इनके रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे आए थे, जिसका इनको बेनिफिट मिला भी यहाँ पर ज़रूर है। और मैनेजमेंट ने भी ये कहा है कि one of the best quarter in seven years है सुजलॉन के, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर मैनेजमेंट की जो पॉजिटिव कमेंट्री है वो भी काम कर रही है। और अगर आप रिन्यूएबल एनर्जी की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल जो है वो एक्सपेक्ट कर रहा है इंडिया में कि भैया वो 122 गीगावाट की इंस्टॉल विंड कैपेसिटी बनेगी फाइनेंशियल ईयर 32 तक। अगेन ये बहुत लंबी बात है, लेकिन मोर एवर गवर्नमेंट का जो प्लान है वो भी यहाँ पर यह है कि भैया पर एनम के हिसाब से 10 गीगावाट को उसको बढ़ाना चाह रहे हैं, जिसका कहीं ना कहीं फ़ायदा होगा सुजलॉन जैसी कंपनियों को ही होगा यहाँ पर फ़ायदा। सुजलॉन की जो पॉजिटिव चीज़ है वो यहाँ पर यह है कि इनकी जो पी एस यूज़ को लेकर अगर आप देखोगे इंक्लूडिंग एन टी पी सी, तो कई सारे टेंडर्स नजर आए थे पिछले कुछ टाइम में। सिंस जनवरी फर्स्ट 2023 तो टोटल टेंडर अगर आप देखो तो 56 यहाँ पर रहे विथ 55.4 गीगावाट्स के for utility scale vanilla wind अगर आप देखोगे यहाँ पर, जिसमें एन टी पी सी का गुजरात का प्रोजेक्ट भी शामिल है यहाँ पर। And various wind combination have been issued which have an estimated wind component of at least 20 gigawatts, giving the healthy pipeline for the opportunities for going on forward. तो एक अच्छी बात यहाँ पर यह है कि आने वाले टाइम में गवर्नमेंट जो है वो कई सारी चीज़ें यहाँ पर करेगी, स्पेसिफिकली विंड एनर्जी को लेकर कई सारे बड़े प्रोजेक्ट लेकर आएगी, जिसका फ़ायदा इस कंपनी को ज़रूर मिलेगा, जिसका फ़ायदा सुजलॉन और, और आइनॉक्स विंड दोनों को मिलेगा, ठीक है। और जहाँ तक वॉल्यूम्स की बात करें भाई साहब बारह साढ़े बारह करोड़ तक के शेयर आज यहाँ पर ट्रेड हो चुके हैं, बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग चल रही है। मार्केट कैप भी 1 लाख करोड़ से ज़्यादा का इसका देखने को मिल रहा है, 1,09,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट मार्केट कैप मैं कहूँगा ये इस कंपनी का। और जहाँ तक देखें according to money control user 87% लोग कह रहे खरीदारी करो, 13% लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ। कंपनी को लेकर अगर बात करेंगे हम तो कंपनी में देखो डिविडेंड तो भूल जाओ कि ये आपको पे करेगा, हालांकि हो सकता है कि अगले साल से पे करना स्टार्ट कर सकता है, क्योंकि पिछले कुछ क्वार्टर में प्रॉफिट अच्छा कर रहा है ये। और अगर डिविडेंड पे करेगा तो ये अगेन इनके ही फेवर में चीज़ें काम करेगी, पॉजिटिवली ही काम करेगी अगर ये डिविडेंड पे करना स्टार्ट कर देता है तो। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें भाई साहब बहुत महंगा है, 121 का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी 51 का है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा मार्केट चीज़ों को एक्सपेक्ट कर रहा है इनसे कि भैया आने वाले टाइम में चलो कंपनी के रेवेन्यू बढ़ेंगे, कंपनी के प्रॉफिट्स बढ़ेंगे, तो ये भी एडजस्ट हो जाएगा। क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ पर तो पिछले कुछ क्वार्टर में इनके रेवेन्यू प्रॉफिट अच्छे खासे बढ़ते हुए नजर आए हैं।
67% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फाइनेंशियल्स अगर हम देखेंगे इस कंपनी के तो जैसे कि मैंने कहा पिछले दो क्वार्टर में जहां रेवेन्यू पहले इनके 1500 करोड़ में सिमट रहे थे, वो 2000 करोड़ से भी ज़्यादा के इनके रेवेन्यू देखने को मिले। प्रॉफिट जहां पर 200 करोड़ का था, 100 करोड़ का था, वो अब बढ़कर 250-300 करोड़ पर जा रहा है। इवन इससे पहले के क्वार्टर में लॉस भी देखे हैं इसने। और यहाँ पर प्रॉफिटेबल होने की सबसे बड़ी वजह यह भी है कि कंपनी का अब तक बहुत ज़्यादा जो पै-, जो पैसा था वो कर्जे को चुकाने में जा रहा था, लेकिन अब वो सिनारियो है ही नहीं। तो यहाँ पर रेवेन्यू बढ़ेंगे तो इनके प्रॉफिट्स भी आपको बढ़ते नज़र आएंगे, क्योंकि पैसा वहाँ पर बच रहा है इनका। और दूसरी यहाँ पर बात यह है कि मर्जर का भी बहुत बड़ा इवेंट यहाँ पर ज़रूर है। देखो, इनकी खुद की 100% होली ओन सब्सिडी है जिसको कहा जाता है, वो इनके साथ मर्ज होने वाली है। तो अगर इनके साथ वो मर्ज होगी तो उनके नंबर्स भी डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा हद तक देखने को मिलेंगे यहाँ पर। तो उसका भी एक फ़ायदा यहाँ पर ज़रूर होगा कि चलो सुजलॉन की ही खुद की सब्सिडरी कंपनी अगर मर्ज होती है यहाँ पर तो कहीं ना कहीं उसके नंबर्स भी रिफ्लेक्ट करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ, और जो सब्सिडरी कंपनी है वो मेंटेनेंस वगैरह का काम करती है, तो ये एक अच्छी बात है इनके लिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले टाइम में जो है वो पावर सेक्टर में स्पेसिफिकली बहुत सारी जो बड़ी-बड़ी पावर कंपनीज़ हैं वो अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने में ही लगने वाली है, क्योंकि जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। तो कहीं ना कहीं इस कंपनी का भी वहाँ पर फ़ायदा ज़रूर होगा। शेयर होल्डिंग को लेकर देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग वैसे भी कम है, 13.27% है, लेकिन प्रमोटर पहले इनकी होल्डिंग 80% तक की गिरी हुई भी थी। म्यूचुअल फंड्स देखो, डोमेस्टिक देखो, एफ आई देखो, तो वो खरीदारी करते नजर आए हैं यहाँ पर। चाहे 1.86% के म्यूचुअल फंड आपको 3.82 पर आए हो एक ही क्वार्टर में, या फिर 4.44% से बढ़कर वो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन 5.34 पर आए हो, चाहे एफ आई 19.57 से बढ़कर 21.53% पर आए हो। तो इंस्टीट्यूशंस ने खरीदारी करी है। जो बिकवाली हुई है वो, वो रिटेल और, और अदर्स में ज़्यादा हुई। 60.85% से रिटेल और अदर्स बेच बेच के 56.03% पर आ गए। तो जो भी खरीदारी इन दोनों ने करी, रिटेल छोटे निवेशक और अदर पार्टीज़ ने, वो सब कुछ बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस ने खरीद लिया है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ सुजलॉन को लेकर तो अगेन मैं कहूँगा कि कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी अच्छी है। मैं पहले ही बोल चुका हूँ, मैं अब भी कहूँगा कि लॉन्ग टर्म का ही गेम खेलिएगा यहाँ पर। शॉर्ट टर्म में अभी भी मुझे हैरानी नहीं होगी कि शायद एक दो दिन की तेज़ी के बाद वापस से गिरावट आना शुरू हो जाए और, और वापस से 3-4 दिन और गिरावट रहे। ये होगा आने वाले टाइम में। अब वो कब होगा ये मुझे नहीं पता, ठीक है, मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूँ यहाँ पर, लेकिन ये होगा ज़रूर। लेकिन अगेन अप्स एंड डाउन्स चलते रहेंगे यहाँ पर। लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे पॉजिटिव लगता है, तो नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर और बाय ऑन डिप्स के अप्रोच के साथ चलना चाहिए जब यहाँ पर गिरावट आपको देखने को मिले। बाय ऑन डिप्स का मतलब ये है कि एटलीस्ट, एटलीस्ट 15% के डिक्लाइन की मैं बात कर रहा हूँ, हर 15-20% के डिक्लाइन पर, ना कि 2-3 रुपए गिरे और आप एवरेज करने लग जाओ, वो मत कर लेना यहाँ पर, ठीक है। तो अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब करो। सुजलॉन के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.